नमस्ते दोस्तों, momjoy food vlogs में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं स्ट्रीट स्टाइल मसाला मैगी। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए हमने लिया है, हमने इसके लिए थोड़ा सा गार्लिक लिया है और हमने इसके लिए दो हरी मिर्च ली है और एक हमने छोटी शिमला मिर्च ली है। थोड़ा सा हमने इसके लिए गाजर लिया है, ये देखिए, और हमने लिया है इसके लिए थोड़ा सा प्याज, ये देखिए प्याज लिया है हमने, और थोड़ी सी मटर के दाने लिए हैं हमने इसके लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, और हमने यहाँ पे Oregano भी लिया है, ये optional है। तो देखिए हम एक पैन में सबसे पहले कुकिंग ऑयल डालेंगे और उसके बाद हम गार्लिक डाल देंगे और गार्लिक को थोड़ा सा हम भुनेंगे इसके अंदर। ये देखिए हमने इस गार्लिक को अच्छे से भुन लेना है और उसके बाद हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। देखिए हमने इसमें प्याज ऐड कर दिया है। ये देखिए इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे एक मिनट तक और उसके बाद हम इसमें धीरे धीरे सारी चीज़ें ऐड करते रहेंगे। फ्रेंड्स, हमने इसको ज़्यादा भुनना नहीं है, बस हल्का हल्का भुनना है क्योंकि हमने इसको थोड़ा क्रंची जो इसका फ्लेवर है वो भी बरकरार रखना है। तो ये देखिए इसको हमने यहाँ पे ले लिया है गाजर और इसको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि ये क्रंची एक फ्लेवर डेवलप हो जाए इसके अंदर। और यहाँ हमने capsicum लिया है, शिमला मिर्च, और हम यहाँ पे कुछ मटर के दाने ले लेते हैं। तो फिर हमने यहाँ मटर के दाने डाल लिए हैं। अभी हम इसको अच्छे से चलाएंगे। इसको हम दो मिनट तक ऐसे ही चलाते रहेंगे ताकि थोड़ा क्रंचीनेस इसके अंदर डेवलप हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, इसको सॉर्ट करते रहेंगे। ये देखिए इसको अच्छे से चलाते रहेंगे ताकि हमारी रेसिपी है जो वो लगे ना नीचे पैन में। ये देखिए तो अब हम एक मिनट हो गया है। अब हम इसमें थोड़े से spices ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, हम इसमें जो भी spices ऐड कर रहे हैं, हल्दी और red chilli powder, coriander powder और सॉल्ट, जो भी हम इसमें डाल रहे हैं वो हमने बस चुटकी भर डाला है, इस पर ज़्यादा नहीं डालना है, बस चुटकी भर डालना है। देखिए हमने सारे मसाले डाल दिए हैं और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से इसको चला लेंगे क्योंकि हम इसमें ऑलरेडी हम Maggie का मसाला भी ऐड करने वाले हैं, तो इसलिए हम इसमें जो मसाले अभी ऐड करें वो थोड़े-थोड़े ही ऐड करेंगे। अब हम इसमें दो cup पानी डाल देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसमें दो cup पानी डाल दिया है और हम इसको बॉयल होने तक बॉयल होने देंगे एक बारी और उसके बाद मैगी ऐड करेंगे। तो हमारी देखिए बॉयल हो चुकी है मैगी। तो अब हम इसमें, हमने इसमें एक केक डाल दिया है मैगी का तोड़कर, ये देखिए। और हमारी मैगी बनकर तैयार हो गई है कुछ ही मिनटों में। और देखिए फ्रेंड्स, कंसिस्टेंसी आपको इस मैगी की जितनी भी रखनी है वो आप रख सकते हैं। मुझे सूखी मैगी पसंद है तो मैंने इसकी कंसिस्टेंसी बहुत कम रखी थी। ये देखिए हमारी मैगी किस तरीके से एक ही अलग-अलग हो चुकी है एकदम। और ये देखिए कितना, कितनी सुंदर, कितनी मस्त लग रही है देखने में। और खाने में तो ये फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी थी, सीरियसली फ्रेंड बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट था इसका। तो फ्रेंड्स आप भी ये रेसिपी ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।